देश में इन दिनों आपराधिक घटनाएं थम नहीं रही है। जब भी किसी मामले में आरोपी पकड़ा गया है तो देखा जाता है कि उसका किसी न किसी राजनीतिक दल से संबंध निकल आता है। अब तो आपराधिक चरित्र के लोग चुनकर संसद और विधानसभा के सदस्य भी बनने लगे हैं। ऐसे में अब Allahabad High Court ने इस पर चिंता जताई है। तो क्या कहा है हाईकोर्ट ने, देखिए ये रिपोर्ट। Allahabad High Court की लखनऊ पीठ ने संसद और भारत के चुनाव आयोग से कहा, अपराधियों को राजनीति से हटाने के लिए प्रभावी कदम उठाए जाए। अपराधियों और राजनेताओं व नौकरशाहों के बीच अपवित्र गठजोड़ को तोड़ा जाए। इसके साथ ही अदालत ने कहा कि ये संसद की जिम्मेदारी है कि वो लोकतंत्र को बचाने के लिए अपराधियों की राजनीति और विधायिका में प्रवेश करने से रोकने के लिए सामूहिक इच्छा शक्ति दिखाए और ये स्पष्ट करे कि देश लोकतांत्रिक सिद्धांतों और कानूनों के शासन पर चलता रहेगा। अदालत ने कहा कि कोई भी इससे इनकार नहीं कर सकता है कि मौजूदा राजनीतिक अपराध पहचान, संरक्षण, बाहुबल और धन नेटवर्क में फंस गए हैं। अपराध और राजनीति के बीच गठजोड़ कानून के शासन पर आपराधिक लोकतांत्रिक मूल्य और शासन के लिए एक गंभीर खतरा है। संसद के चुनाव और राज्य विधायिका और यहां तक कि स्थानीय निकायों और पंचायत के चुनाव भी बहुत महंगे मामले हैं। न्यायमूर्ति दिनेश कुमार सिंह की पीठ में बहुजन समाज पार्टी के सांसद अतुल कुमार सिंह उर्फ अतुल राय की जमानत याचिका खारिज करते हुए ये टिप्पणी की गई है। साथ ही अदालत ने राय के खिलाफ तेईस मामलों के आपराधिक इतिहास, आरोपी की ताकत, रिकॉर्ड पर सबूत और सबूतों के साथ छेड़छाड़ की संभावनाओं को देखते हुए कहा कि इस स्तर पर जमानत देने का कोई आधार नहीं मिला। बता दें कि बसपा सांसद पर पिछले साल अगस्त में Supreme Court के बाहर एक लड़की और उसके गवाह को आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में लखनऊ में हजरतगंज पुलिस ने मामला दर्ज किया था, जिसके बाद मामले पर सुनवाई के दौरान पीठ को पता चला कि साल 2004 में 24 फीसदी लोकसभा सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले लंबित थे, जो 2009 के चुनाव में बढ़कर 30 फीसदी हो गए और साल 2000 में ये बढ़कर चौंतीस फीसदी हो गए और साल 2019 में लोकसभा के लिए चुने गए 43 फीसदी सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले लंबित थे। पीठ ने कहा कि इस तथ्य के बावजूद कि सर्वोच्च न्यायालय ने राजनीति के अपराधीकरण और चुनावी सुधारों की अनिवार्य जरूरतों पर ध्यान दिया है, संसद और चुनाव आयोग ने भारतीय लोकतांत्रिक को आपराधिक ठगों और कानूनों के हाथ में जाने से बचाने के लिए पर्याप्त उपाय नहीं किए हैं। तो वहीं अदालत ने कहा कि राय जैसे आरोपी ने गवाहों को जीत लिया है, जांच को प्रभावित किया है और अपने पैसे, बाहुबल और राजनीतिक शक्ति का उपयोग करके सबूतों से छेड़छाड़ की है। इसी का परिणाम है कि देश के प्रशासन और न्याय वितरण प्रणाली में लोगों का विश्वास घट रहा है। db live ki report.